चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन हम देखते हैं एंडोर्समेंट प्लस डिसऑनर का, जिसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है और ये इंटरेस्टिंग है और आप भी कोशिश कीजिए इसमें एक बार खुद से जरूर अच्छे से ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को, ये लेक्चर को कंटिन्यू करने से पहले, है ना। देखिए कि आपको कहाँ दिक्कत आ रही है, ठीक है। उसके बाद देखिए, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या कहता है question, Y owes X rupees four thousand. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि एक्स ने वाई से चार हजार रुपये लेना है। वाई ओस एक्स का मतलब है एक्स ने वाई से चार हजार रुपये लेना है। On 1st January 2019, Y accepts a 3 months bill for 3900 in satisfaction of his full claim. ध्यान देना, हमें Y से चार हजार रुपये लेने थे, उसने हमें 3900 का बिल दिया। हमने कहा चलो कोई बात नहीं है, फुल सेटिस्फेक्शन मतलब यहाँ पे हमने उसे सौ रुपये का डिस्काउंट दे दिया। 3900 लिया, सौ रुपये का डिस्काउंट दिया और चार हजार का डेट क्या कर दिया, क्लियर कर दिया। बात समझ में आई। On the same date it was endorsed by X to Z in satisfaction of his claim of 3980। वही बिल 3900 का हमने Z को दे दिया और Z को देना हमें 3980 था, मगर हमने कहा भाई ये लो और हमें 80 रुपीज का डिस्काउंट दे दो। तो एक तरफ से तो हमने डिस्काउंट अलाउ किया सौ रुपए का मिस्टर वाई को, और दूसरी तरफ से Z से हमको 80 रुपीज का क्या मिल गया, डिस्काउंट मिल गया। Getting my point? The bill is dishonoured on the due date, give the general entries in the books of X. अब डिसऑनर होने से होगा क्या? अभी एक बात यहाँ पे स्टूडेंट्स को जो नहीं समझ में आती और जो गलती करते हैं वो ये कि जो डिस्काउंट मिला और जो डिस्काउंट दिया वो क्यों मिला और क्यों दिया, क्योंकि हम पैसे देने को तैयार थे, और जब पैसे दिए ही नहीं क्योंकि बिल डिसऑनर हो गया, तो ना तो डिस्काउंट जो हमें मिला है वो मिलेगा और ना ही जो हमने डिस्काउंट दिया है वो हम देंगे। उन दोनों को भी रिवर्स करना पड़ेगा। Getting my point? क्योंकि डिस्काउंट मिलने और देने का जो कारण था वो था पेमेंट, और जब पेमेंट ही नहीं होगा तो हमें डिस्काउंट को भी रिवर्स करना पड़ेगा। This is very very important. Getting my point? चलो समझते हैं अच्छे से। आगे कहता है the bill is dishonoured on the due date, give the general entries in the books of X. तो एक्स की किताबों में देखते हैं कि किस प्रकार से लिखा जाएगा। In the books of X account. ठीक है, देखो सबसे पहले तो 1 जनवरी 2019, फर्स्ट जैन एंड 2019 को क्या हुआ कि हमें बिल मिल गया, कितने का, 4000 का। तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, ध्यान देना 4000 का लेना था, मिला कितने का, 3900 का। तो ये 3900 का बिल मिला है ना। फुल सेटलमेंट मतलब यहाँ पे हमने डिस्काउंट अलाउ किया। समझ में आ रही ना बात? फिर बता देता हूँ मैं, डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट, लेना था 4000, 3900 लेके हमने फुल सेटलमेंट कर दिया, मतलब हमने 100 रुपए का दे दिया डिस्काउंट। तो ये डिस्काउंट अलाउड को हमने कर दिया डेबिट, ठीक है ना, हमारा नुकसान है, एक्सपेंस है। टू यहाँ पे हम लिखेंगे किसका account, to Y account. Y account कितना, 4000, 4000 क्योंकि हमें उससे लेना था, मतलब उसका 4000 का डेबिट बैलेंस रहा होगा और हमने यहाँ पे उसका अकाउंट क्या कर दिया, क्लोज कर दिया। मिला 3900 ही, मगर उसका अकाउंट क्लोज कर दिया, ठीक है, सिंपल है, ओके। अब यही बिल हमने क्या किया ऑन द सेम डेट, तो 1 जनवरी 2019 को ही यही बिल हम किसको दे दे रहे हैं, जेड को दे दे रहे हैं। जेड अकाउंट डेबिट 3980 का उसका सेटलमेंट करने के लिए, तो 3980 टू बिल कितने का था, 3900 का। फुल सेटलमेंट मतलब 80 रुपीज का हमको मिल गया क्या, डिस्काउंट, डिस्काउंट रिसीव्ड 80 रुपीज, ठीक है, आई बात समझ में, क्लियर है यहाँ। अभी क्या हुआ, at the time of maturity, मतलब ये फोर्थ अप्रैल 2019 को बिल डिसऑनर हो गया। डिसऑनर में क्या होता है, हम पुरानी स्थिति में पहुंच जाते हैं। हमने क्या कर दिया था, ध्यान देना, हमने यहाँ पे Z का अकाउंट क्लोज कर दिया था, Y का अकाउंट क्लोज कर दिया था। हमने बोला कि अब Y से 4000 लेना था, अब ये नहीं लेना है। Z को हमें 3980 देना था, ये भी नहीं देना है। हमने दोनों के अकाउंट क्लोज कर दिए हैं। दोनों के अकाउंट फिर से हमको ओपन करने पड़ेंगे। हमको फिर से लिखना पड़ेगा क्या, हमको लिखना पड़ेगा कि एक सेकेंड, हाँ, हमको लिखना पड़ेगा कि Y से हमको फिर से पैसे लेने हैं, हम उसका अकाउंट बंद कर चुके हैं, तो Y अकाउंट डेबिट कितना, 4000, ठीक है, और Z अकाउंट डेबिट था तो टू Z अकाउंट क्रेडिट कर दिया उसको, कितना, 3980। क्या यहीं पे खत्म हो जाती है बात? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ऐसे में तो टैली नहीं होगा ना। क्यों नहीं टैली हो रहा है? क्योंकि डिस्काउंट जो दिया और जो मिला उसको भी तो रिवर्स करना पड़ेगा।
हमें उसको भी रिवर्स करना पड़ेगा। तो आप ये जो डिस्काउंट अलाउड को डेबिट किया था उसको क्या करना पड़ेगा, आपको क्रेडिट करना पड़ेगा। डिस्काउंट अलाउड ये 100, और ये डिस्काउंट रिसीव जिसको आपने क्रेडिट किया था उसको क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। तो यहाँ पे हम डिस्काउंट रिसीव्ड 80। अब आप कह सकते हैं सर इसमें फिर बी आर को क्यों नहीं लिख रहे हैं, बाकी सब तो लिख दिया, डिस्काउंट रिसीव्ड भी लिख दिया, जेड भी लिख दिया, डिस्काउंट अलाउड भी लिख दिया, वाई भी लिख दिया, बी आर क्यों नहीं लिखा? दे बी आर का अकाउंट तो ऑलरेडी क्लोज हो चुका है ना, ये बी आर मिला और ये बी आर दिया, बात खत्म हो गई। और वैसे भी एंडोर्समेंट और जो डिस्काउंटिंग है उसमें बी आर कहाँ आता है मेरे को बताओ, डिसऑनर की एंट्री में आता है क्या? नहीं आता है, ठीक है ना, क्योंकि वो ऑलरेडी क्लोज हो चुका है, उसको कुछ करने की जरूरत आपको नहीं है। यहाँ पे Y का अकाउंट क्लोज हो चुका है तो हमें उसे फिर से खोलना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि Y से पैसे लेने हैं, और Z का अकाउंट फिर से खोलना पड़ेगा क्योंकि Z को पैसे देने हैं, और जो डिस्काउंट मिला और जो डिस्काउंट दिया उसे भी रिवर्स करना पड़ेगा, क्योंकि पेमेंट न मिला न दिया तो डिस्काउंट भी ना मिलेगा और ना ही देंगे। आई बात समझ में? तो ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है, थोड़े से एफर्ट्स डालने पड़ते हैं समझने के लिए, ठीक है। तो खुद से जरूर इसे एक बार ट्राई करें, है ना, बेहतर रहेगा। हम फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। Bye bye.